हाय, मैं हूं ज्योति। आज की वीडियो में मैं आपको मार्केट से ख़रीदा हुआ हैवी सूट की फिटिंग करना सिखाऊंगी। अगर आपके पास भी इसी तरीके का कोई सूट है तो आप घर बैठे ही इस सूट की फिटिंग कर सकते हैं और बहुत ही सिंपल तरीके से सिखाऊंगी और बहुत ही कम टाइम में बनकर कंप्लीट हो जाता है। और इसमें आपको cutting वगैरह कुछ करने की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और बहुत सिंपल तरीके से हो जाएगा। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
देखिए इसमें कुर्ते पे कितना हैवी वर्क हो रखा है ना, तो इसी की हम आज फिटिंग करना सीखेंगे। तो देखिए पहले आपने क्या करना है, सिंपली इसकी जो स्लीव है देखिए कितनी चौड़ी है साइज में, तो आपने क्या करना है, स्लीव की भी हम फिटिंग करेंगे। तो आप यहाँ से स्लीव, दोनों स्लीव खोल लें, इनकी सिलाई जो है दोनों की, देखिए बैक साइड से, तो आप इनको दोनों स्लीव को खोल के फिर हम सूट की फिटिंग करना सीखेंगे, ठीक है।
मैंने स्लीव खोल ली है, दोनों स्लीव देखिए इस तरीके से खोल ली है इनकी सिलाई। और देखिए यहाँ पर ये देखिए आर्मोल के यहाँ से इस तरीके से खोल लेना है। और अब देखिए आगे अब क्या करना है, अब हम फैब्रिक को इस तरीके से रखूँगी मैं, इसको कुर्ती को इस तरीके से रखना है और शोल्डर की अब हम cutting करेंगे। तो देखिए शोल्डर किस तरीके किसके अकॉर्डिंग लिया जाता है, जितनी आपकी चेस्ट है, अगर आपकी छत्तीस चेस्ट है यहाँ पर आपको सात इंच लेना है। अगर आपकी चौंतीस चेस्ट है तो आपको पौने सात इंच लेना है शोल्डर। और अगर आपकी बत्तीस या तीस है तो आपको साढ़े छः इंच लेना है, यानी कि एक इंच प्लस करके साढ़े छः लेना है आपने, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सात लिया है, एक इंच प्लस कर कर, मेरा शोल्डर यहाँ पर छः इंच है, ठीक है। और इस तरीके से गोलाई करें आप, और डीपली ज़्यादा ना करें, सिर्फ ऊपर से इस तरीके से हल्की गोलाई करें, जिस तरीके से मैंने की है उसी तरीके से। अब आप cutting भी इसी तरीके से करें, नीचे से cutting आपको नहीं करनी है, नहीं तो ज़्यादा डीप हो जाएगा और झोल आ जाएगा, ठीक है। तो आपको सिर्फ ऊपर ऊपर से cutting करनी है जिस तरीके से मैंने की है, ठीक है। इस तरीके से आना चाहिए। देखिए हम यहाँ पर लेंथ के निशान लगाएंगे, लेंथ का, तो जितनी आपकी लेंथ हो आप अपने अकॉर्डिंग लगाइएगा, जितना आपका साइज़ है आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग निशान लगाइएगा। मैं यहाँ पर उनतालीस इंच लेंथ का निशान लगा रही हूँ और इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। और देखिए मैंने यहाँ पर सीधे कपड़े पे निशान लगा रही हूँ, क्योंकि कुर्ती जो है वो काफ़ी मेरी हैवी है, इसलिए मैं सीधे कुर्ती पे निशान लगा रही हूँ। आपको जैसा भी ठीक लगे आप उल्टे साइज़, उल्टी कुर्ती पे भी निशान लगा सकते हैं उल्टा करके, ठीक है। अब यहाँ से देखिए निशान लगाने के बाद मैंने हाफ इंच का निशान लगाया मार्जिन का, सीधी वाली साइड पे लगाना है हाफ इंच का, ठीक है। तो इस तरीके से निशान लगाकर और इस तरीके से सीधे हम निशान लगाएंगे और अब हम इसकी करेंगे cutting सीधी, ठीक है। तो यहाँ और उल्टे वाले पार्ट को हम cutting नहीं करेंगे, सिर्फ सीधे वाले सेंटर वाले को cutting करेंगे, ठीक है, जितना हमने निशान लगाया उसी पर, ठीक है।
और यहाँ पर देखिए थोड़ा ये सितारे भी इसमें लगे हुए आए हैं, तो यहाँ पर थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है मुझे, तो इस तरीके से मैं बीच बीच में हटा भी रही हूँ। तो आपकी अगर कुर्ती पे ऐसा ही कुछ वर्क आता है बना हुआ तो आप इस तरीके से ही कीजिएगा, पहले निशान लगाइएगा उसके बाद में आप इनको हटाइएगा, ठीक है। नहीं तो गलत साइड पर भी हट जाएगा, फिर आपको दोबारा चिपकाना पड़ जाएगा इन्हें, ठीक है। तो इस तरीके से आप cutting कीजिएगा। अभी इसको हम साइड कर देते हैं, फ्रंट वाला पार्ट है। अब देखिए बैक वाले की हमें किस तरीके से निशान लगाना है। हमने जहाँ पर आधे इंच का निशान लगाया था मार्जिन का, उस निशान पर रखकर और मैंने यहाँ से दो इंच का निशान लगा रही हूँ मार्जिन का। तो आपने अगर इस तरीके से फैब्रिक आता है आपका तो इस तरीके से कुर्ती आती है तो आपको भी इसी तरीके से निशान लगाना है। तो यहाँ पर आप डेढ़ इंच का भी मार्जिन ले सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग, मैंने यहाँ पर दो इंच का लिया है और इसकी भी हम cutting कर लेंगे, ठीक है। तो बैक वाले साइड पर मैंने दो इंच का मार्जिन लिया है और फ्रंट वाले साइड पर मैंने पार्ट पर मैंने हाफ इंच का निशान लिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप निशान लगा लें। अगर आपका फैब्रिक हैवी नहीं है तो आप दो इंच भी ले सकते हैं, डेढ़ इंच भी, जितना आप लेना चाहें आप अपने अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, ठीक है। अब आपने इस तरीके से इसको रखना है कुर्ते को और सेंटर पर आपको निशान लगा देना है, ठीक है, जिस तरीके से मैंने लगाया, और उस निशान को आपको इस तरीके से रखना है। जितना आपका साइज़ है आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग निशान लगाइएगा। उस बेसिक मैं आपको समझा देती हूँ किस तरीके से लगाना है। यहाँ पर छत्तीस इंच है, दो इंच मैंने लूजिंग के लिए ली है और छत दो इंच लूजिंग करने के बाद अड़तीस इंच हुआ। अड़तीस इंच का हम फोर रखेंगे, साढ़े नौ इंच, और टू इसका होगा अड़तीस इंच का उन्नीस इंच, ठीक है। तो इस तरीके से आपने निशान लगाना है। ये शोल्डर टू वेस्ट का निशान लगाएंगे हम, यहाँ से तेरह इंच पर लगाऊंगी मैं। आप जितना साइज़ अपने पहनते हैं अपने साइज़ के अकॉर्डिंग लगाइएगा। और शोल्डर टू हिप का मैं यहाँ पर उन्नीस इंच पर निशान लगा रही हूँ, ठीक है। तो दोनों साइडों पर इसी तरीके से हम निशान लगा लेंगे, इस साइड भी लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पर हम सेंटर का निशान लगा देंगे और अब हम वेस्ट का निशान लगाएंगे। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग लगाइएगा, मैं यहाँ पर अपने साइज़ के अकॉर्डिंग लगा रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मेरी वेस्ट है चौंतीस इंच, चौंतीस इंच में मैंने दो इंच लूजिंग ली तो उसमें यहाँ पर छत्तीस इंच हुआ। छत्तीस इंच का नौ इंच पे निशान लगा रही हूँ और यहाँ पर हम लगाएंगे अट्ठारह इंच पर, ठीक है। छत्तीस इंच का टू होगा अट्ठारह इंच, ठीक है। इस तरीके से लूजिंग आप तीन इंच की भी रख सकते हैं। हम यहाँ पर हिप की साइज़ के अकॉर्डिंग निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर जितना भी आपकी हिप हो आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग निशान लगाएं। मैं यहाँ पर दो इंच लूजिंग लेकर निशान लगा रही हूँ, यानी कि मेरी हिप है अड़तीस इंच साइज़ है उसका हिप का, और उसमें दो इंच ऐड किया है तो यानी कि चालीस इंच हो गया। चालीस इंच में हम चालीस इंच का हमें फोर रखना है, दस इंच एक साइड और सेंटर पर दस रखना है, और यहाँ से हम बीस इंच का निशान लगाकर इस तरीके से मार्किंग कर देंगे, ठीक है।
और देखिए अब आर्मोल भी हम चेक कर लेते हैं, आर्मोल हमारे कितने आ रहे हैं। तो यहाँ पर मेरे नौ इंच आ रहे हैं, अगर आपके साढ़े नौ भी ठीक होते हैं आर्मोल और नौ इंच के भी चेस्ट के अकॉर्डिंग आर्मोल ठीक आते हैं, ठीक है। तो मेरे यहाँ पर नौ इंच आ रहा है। अब देखिए ये बाजू की हम कटिंग करेंगे स्लिप की, तो आपने नीचे वाली साइड से कुछ नहीं करना है, बस ऊपर वाली साइड से हम बाजू की सिल, वो स्लिप की कटिंग करेंगे। मैं लेंथ का निशान लगा रही हूँ, तो मैं यहाँ पर लेंथ ले रही हूँ पंद्रह इंच, यानी कि साढ़े चौदह इंच मेरी लेंथ है और हाफ इंच मैंने मार्जिन के लिए लिया है। तो इस तरीके से निशान लगाना है आपने, सीधी लाइन कर देनी है और फिर यहाँ से हमें तीन इंच पर निशान लगाना है, ठीक है। तो इस तरीके से तीन इंच का निशान लगा लें और इस तरीके से इसकी हम गोलाई कर देंगे और गोलाई करने के बाद इसकी हम कटिंग करेंगे। और देखिए नीचे वाली साइड से, बॉटम वाली साइड से मैंने, बॉटम मेरा है आठ इंच, उसमें मैंने एक इंच लूजिंग रखी, तो यानी कि साढ़े नौ इंच हो गया, तो मैंने यहाँ पर साढ़े चार इंच का निशान लगा दिया। तो इस तरीके से साढ़े चार इंच का निशान लगा कर अब इस तरीके से मार्किंग करनी। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग निशान लगाइएगा जितना भी आपने लगाना है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर नौ, ये जो आर्मोल है वो कम आ रहा है, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, फैब्रिक जॉइंट करेंगे हम यहाँ पर। तो जो ऊपर वाला फैब्रिक है हमारी स्लिप का, उसे ही हम नीचे इधर साइड पे जॉइंट करेंगे, तो वो भी मैं आपको बताऊँगी आगे। अगर आपका स्लिप में कुछ इस तरीके से आता है तो वो किस तरीके से जॉइंट होगा फैब्रिक, वो भी मैं आपको सिखाऊंगी, ठीक है। मार्जिन किस तरीके से जॉइंट किया जाता है। अब दोनों स्लिप मैंने इस तरीके से कटिंग कर ली है और इसे हम वे इस यहाँ पर जॉइंट करेंगे, तो इसे हमें फेंकना नहीं है।
देखिए अब हम यहाँ पर पट्टी कटिंग करेंगे। ये जो नीचे का हमारा फैब्रिक था उसकी हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ ढाई इंच का निशान लगाना है आपने, ढाई ढाई इंच का निशान लगाकर और इस तरीके से हम पट्टी की कटिंग कर लेंगे। तो ये डिज़ाइन हम नीचे लगाएंगे फ्रंट वाले पार्ट पर, ठीक है। तो इस तरीके से कटिंग कर लें आप। तो देखिए इस तरीके से कटिंग करना है और इसे हम आगे मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से stitching करना है, ठीक है। अब हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। तो देखिए पहले हम सूट की stitching करेंगे। फिटिंग का निशान लगाया था उसी के उसी निशान पर हम सिलाई करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपने सिलाई करनी है, निशान के ऊपर ही हमें सिलाई करनी है, ठीक है। तो इस तरीके से निशान पर सिलाई करेंगे और सिलाई हमें थोड़ा आराम से अच्छे से करनी है क्योंकि ये फैब्रिक थोड़ा हैवी है, इसलिए आपको ध्यान से अच्छे से करनी होगी सिलाई, ठीक है, ताकि सुई हमारी टूटे ना, क्योंकि हैवी फैब्रिक होता है उससे सुई टूट भी जाती है, ठीक है। तो आराम से ही करें। तो मैंने यहाँ पर डबल सिलाई लगाई है, तो आप ही इस तरीके से डबल सिलाई लगा लें ताकि अच्छे से ये पक्का हो जाए। और देखिए दूसरी वाली साइड पर भी हम इसी तरीके से स्टिच करेंगे, ठीक है। तो दूसरा वाला साइड भी हम कंप्लीट कर लेते हैं, इस तरीके से stitching करने कर लेंगे।
दूसरा वाला साइड पर भी हमने stitching कंप्लीट कर ली है। तो देखिए इस तरीके से ये यहाँ पर भी कंप्लीट हो गया है। अब देखिए ये मैंने शोल्डर जब हम cutting करते हैं तो यहाँ से थोड़ी सिलाई खुल जाती है, तो हम दोनों साइडों पर, दोनों शोल्डरों पर इस तरीके से stitching कर लेंगे। तो आप भी इसी तरीके से stitching कर लें। तो इस तरीके से, तो यहाँ पर मैं दोनों शोल्डरों पर stitching कर रही हूँ। और उसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे वाली साइड पर इस तरीके का फैब्रिक था, तो मैंने यहाँ पर ये वर्क हटा दिया है इसका, और ये मैंने पट्टी ली है और फैब्रिक को उल्टा रखा है मैंने, यानी कि कुर्ते को मैंने उल्टा रखा है और इसे मैंने इसे भी उल्टी वाली साइड पर सीधा रखा है और इस तरीके से हमने stitching करनी है, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए नीचे वाली साइड पर हमें ये पट्टी जॉइंट करनी है और इसे हम इस तरीके से stitching करेंगे, पूरा कंप्लीट करेंगे इस तरीके से देखिए। और इसे इस तरीके से कंप्लीट करने के बाद और अब देखिए आगे क्या करना है। आगे देखिए अब इसको हम इस तरीके से देखिए फोल्ड करेंगे और ये फ्रंट वाला पार्ट पर इस तरीके से आएगा। और अब देखिए इस तरीके से मेरे थोड़ी सितारे आ रहे हैं बीच में, तो मैंने इनको हटा दिया है। तो इस तरीके से अब नीचे वाली साइड पर हम स्टिच करेंगे पहले, उसके बाद में हम ऊपर वाली साइड पर स्टिच करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप stitching कर लें, सीधी सिलाई लगा लें, एकदम सीधी फिनिशिंग के साथ लगानी है आपने। और ध्यान रहे सुई हमारी ना टूटे, अच्छे से आराम से स्टिच करें इसे ताकि हमारी सुई टूटे ना। तो इस तरीके से स्टिच करें क्योंकि नीडल टूट जाती है ज़्यादा हैवी फैब्रिक होने पर। तो अब इसे यहाँ से देखिए फोल्ड करके ऊपर वाली साइड से और इसे हम यहाँ पर स्टिच करेंगे। जो फैब्रिक हमने मार्जिन हमने ऊपर से लिया था फैब हाफ इंच का, उसी मार्जिन को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए और इस तरीके से हम stitching कर लेंगे। तो आपको stitching ध्यान से करना है और इस तरीके से देखिए अभी stitching भी हमारी कंप्लीट हो गई है। और अब देखिए आगे क्या करना है, ठीक है। ये देखिए ये हमने पट्टी स्टिच कर ली और देखिए कितने फिनिशिंग के साथ बनी है बैक वाला साइड भी। और अब देखिए अब क्या करना है, ये देखिए यहाँ पर ये मैंने खुला हुआ है यहाँ से ऊपर से, और ये बाद में हम स्टिच करेंगे। ये बैक वाला पार्ट है नीचे वाला, तो इसे मैं बाद में आपको स्टिच करना बताऊंगी। पहले हम यहाँ से चाक स्टिच करेंगे। तो देखिए आपने चाक को cutting नहीं करना है, ये जो पट्टी बनकर आई है इसे हम फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम स्टिच करेंगे ताकि हमारा फिनिशिंग से बने। क्योंकि हम जब इसकी अगर हम cutting करके इसे बनाएंगे तो हमारा जो इसका डिज़ाइन है सारा वो डिज़ाइन निकल जाएगा। तो हमें डिज़ाइन नहीं निकालना है, बस इसकी जो पट्टी बनकर आई है उसे हम मोड़ देंगे अंदर की साइड और इसको हम स्टिच कर लेंगे ताकि दोनों साइड से फिनिशिंग से बने।
तो देखिए इसी तरीके से आपने stitching करना है और ऊपर वाली साइड से यहाँ से देखिए इसको इतना हम मार्जिन को अंदर की साइड फोल्ड करके अच्छे से और यहाँ भी हम स्टिच कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप सिलाई लगा लें। और ये देखिए ये बैक वाला चाक है, पीछे वाला, और देखिए इसे हम इस तरीके से नॉर्मल जिस तरीके से हम चाक बनाते हैं उसी तरीके से आपको फोल्ड करके यहाँ पर स्टिच कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप stitching कर लें। मैं आपको एक साइड का चाक बनाना सिखा रही हूँ, दूसरी वाली साइड का भी इसी तरीके से आपने चाक कंप्लीट कर लेना है। और देखिए ये हमारा कंप्लीट हो गया है और देखिए इस तरीके से आएगा बैक वाला एंड फ्रंट वाला पार्ट। ये, ये देखिए मैंने ये वाला पार्ट कंप्लीट कर लिया है और दूसरा वाला भी कंप्लीट कर लिया है। तो अब देखिए नीचे जो हमने नीचे वाला पार्ट था बैक वाला, उसे हमने कंप्लीट नहीं किया था ना, अब मैं आपको कंप्लीट करना सिखाती हूँ। तो आपने इस तरीके से प्रेस करके इसे अंदर से फोल्ड कर देना है, जितना हमने मार्जिन लिया उतना, और उसे फोल्ड कर कर यहाँ पर हम कर लेंगे स्टिच। तो इसकी भी सिंपली तरीके से stitching होती है, तो इसी तरीके से कर लीजिएगा। तो इसे भी हम कंप्लीट कर देते हैं और बहुत सिंपल तरीके से सूट बनकर कंप्लीट हो जाता है ये कुर्ता। फिटिंग भी बहुत अच्छी आती है इसकी और बना बनने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी कितना फिटिंग के साथ बना है। और अब देखिए अब हम स्लीव जॉइंट करना मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये दो पट्टियाँ cutting कर ली हैं, ऊपर वाली साइड से जो फैब्रिक रखा था मैंने मैंने उसे ही cutting कर लिया है। और यहाँ पर मैंने दो या ढाई इंच के आपने पट्टी cutting करनी है और इसे हम सीधा रखेंगे स्लिप को, और सीधे पे ही सीधा आपको पट्टी रखनी है और स्टिच कर देनी है और दोनों पट्टियाँ इसी तरीके से स्टिच कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए इसी तरीके से स्टिच कर लें, दोनों पट्टियों को कर लें। देखिए इस तरीके से हम स्टिच कर लेंगे। तो दोनों पट्टियों को हमें इस तरीके से स्टिच कर लेना है। तो ये देखिए कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ पर हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। जितना हमने निशान लगाया था उसी निशान पर हम मार्किंग की थी, उसी पर हम स्टिच कर देंगे। तो इस तरीके से आपने stitching करनी है। और मैं यहाँ पर एक स्लिप आपको स्टिच करके दिखा रही हूँ, दूसरी स्लिप इस तरीके से स्टिच कर लूँगी बाद में मैं, और आपको फाइनल इसका दिखाऊंगी किस तरीके से सूट की फिटिंग किस तरीके से आई है, ठीक है। तो ये देखिए ये भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हमें क्या करना है, तो देखिए मैंने कुर्ता लिया है और इसको इस तरीके से अंदर की साइड डालेंगे। कुर्ते को मैंने उल्टा रखा है और इसे मैंने सीधी रखी है स्लिप, और मार्जिन अंदर बाहर करके दोनों को फोल्ड करके इस तरीके से अब हम स्टिच करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप स्टिच करें इसकी, और एक बार आप इसको स्लिप को इस तरीके से नाप लें कि आर्मोल के अकॉर्डिंग हमारी स्लिप का आर्मोल ठीक आया है या नहीं आया है। अगर आता है तो ठीक है, अगर छोटा या बड़ा हो जाता है तो आप पहले उसको ठीक करें, उसके बाद में स्लिप स्टिच करें, ठीक है। तो इस तरीके से आप स्टिच कर लें। आप चाहें तो यहाँ पर कच्चा भी कर सकते हैं स्लिप, अगर आपको ठीक परफेक्ट लगाना इस तरीके से नहीं आता, झोल अगर आ जाता है तो आप कच, कच्चा करके भी स्लिप की stitching कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से आएगी।